और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी पांच bikes के बारे में जो school और college students के लिए परफेक्ट रहेगी, और मैं कोशिश करूंगा कि आपके बजट तक की बेस्ट बाइक सजेस्ट कर सकूं। तो जो पहले नंबर की बाइक है वो है होंडा हॉर्नेट 2.0। दोस्तों, अभी हाल ही में ये बाइक लॉन्च हुई है और इसका रिव्यू भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, क्योंकि इसमें आपको कम प्राइस में अच्छे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। दोस्तों, लुक्स भी इस बाइक का एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है जिसकी नाइट विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाएगी और अब इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे जो कि इस प्राइस सेगमेंट में वर्थ फॉर मनी है। दोस्तों, सिटिंग कंफर्ट इस बाइक का काफ़ी बढ़िया है। स्प्लिट सीट इसमें आपको मिलती है। सिटिंग पोस्चर भी आपका अपराइट रहेगा तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा। इंजन इसमें आपको मिलता है 184.3 सीसी का single cylinder four stroke BS6 engine, जिसका मैक्स पावर है 17.26 BH एट 8500 RPM और मैक्स टॉर्क है 16.1 न्यूटन मीटर एट 6000 RPM। और माइलेज की बात करें तो 35 टू 40 kmpl तक का माइलेज आप इस बाइक से गेन कर सकते हो। दोस्तों, सस्पेंशन का काफ़ी बड़ा चेंज हुआ है। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा जो कि अच्छी बात है, आपको इस सेगमेंट की बाइक में मिल रहा है, वरना R one five V three और एन एस टू हंड्रेड जैसी बाइक में भी आपको ये फीचर नहीं मिलता है। और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। सिंगल चैनल ABS के साथ ये बाइक आती है। टायर्स की बात करें तो सामने आपको 110 सेक्शन 70 का टायर मिलता है और पीछे आपको 140 सेक्शन 70 का टायर मिलेगा, जो कि काफ़ी मोटा टायर है और रोड पर ये अच्छी ग्रिप बना देगा। प्राइस की बात करें तो one lakh twenty six thousand ex showroom Delhi इसका प्राइस है और मेरे हिसाब से इस प्राइस में ये बाइक वर्थ फॉर मनी है, क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट में आपको काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं और एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए ये बाइक परफेक्ट रहेगी। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आपको होंडा हॉर्नेट 2.0 पसंद है कि नहीं। दूसरे नंबर की बाइक है यामाहा R one five version three. दोस्तों, अभी इस बाइक की डिमांड मार्केट में सबसे ज़्यादा है, क्योंकि 150 सीसी सेगमेंट में यही एक बाइक मिलती है जिसका लुक्स सबसे ज़्यादा तगड़ा है। बाकी इसमें आपको फीचर्स तो मिलते ही हैं और साथ ही साथ ये एक परफॉर्मेंस बाइक है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और बल्ब इंडिकेटर्स इसमें आपको मिलेंगे। दोस्तों, फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको स्लीपर क्लच मिलता है, यामाहा की वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन टेक्नोलॉजी मिलती है, डुअल चैनल एबीएस मिलता है और फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको मिलेगा। इंजन की बात करें तो 155 सीसी का single cylinder liquid cooled engine इसमें आपको मिलता है, जिसका पावर है 18.6 bhp।
At ten thousand RPM और मैक्स टॉर्क है 14 newton metre at 8500 RPM। 11 litres की फ्यूल कैपेसिटी इसमें आपको मिलती है और 40 टू 45 kmpl तक का माइलेज आप इस बाइक से गेन कर सकते हो। दोस्तों सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको सामने टेलीस्कोपिक मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। दोस्तों सीट कंफर्ट इस बाइक में काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। स्प्लिट सीट इसमें आपको मिलती है और दोनों ही सीट्स वेल कुशन्ड और स्पेसफुल है। बात करें इसकी प्राइस की तो one lakh forty seven thousand ex showroom इसका प्राइस है। बाकी अगर आपका बजट इतने तक है तो मैं ज़रूर प्रेफर करूंगा कि आप Yamaha R one five version three लो, क्योंकि इसमें आपको लुक्स, फीचर, परफॉर्मेंस सब कुछ मिल जाता है। तो जिन लोगों को ये बाइक पसंद है और जो लोग इसको लेना चाहते हैं वो कमेंट ज़रूर करना। तीसरे नंबर पर जो बाइक है वो है बजाज पल्सर 220F। अब दोस्तों ये बाइक उन लोगों के लिए है जिनका बजट कम है और एक लॉन्ग टर्म बाइक लेना चाहते हैं, लेकिन इसमें आपको पावर 200 सीसी के हिसाब से कम मिलेगी, लेकिन लुक्स आपको काफ़ी तगड़ा मिल जाएगा। सामने आपको दो प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं जिनकी नाइट विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी। बाकी दोस्तों इस बाइक में आपको मेंटेनेंस का खर्चा कम आएगा और इसकी build quality best in segment है और इसमें आपको अच्छी कंफर्टेबल और स्पेसफुल सीट मिल जाती है, तो आप तीन लोग भी बैठकर आराम से राइड कर सकते हो। दोस्तों इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको एनालॉग और डिजिटल का मिलेगा। बात करें इंजन की तो 220 सीसी का सिंगल सिलेंडर BS6 engine इसमें आपको मिलेगा, जिसका मैक्स पावर है 20.4 PS और मैक्स टॉर्क है 18.5 न्यूटन मीटर का। सस्पेंशन सामने आपको टेलीस्कोपिक मिलेगा, पीछे आपको नाइट्रॉक्स शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा जो कि 5 वे एडजस्टेबल है। और टायर सामने आपको मिलता है 90 सेक्शन 90 का और पीछे आपको 120 सेक्शन 80 का मिलेगा। सेफ्टी फीचर की बात करें तो सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है और इसमें पीछे आपको आरएलएम सेंसर मिल जाएगा। बात करें इसकी प्राइस की तो एक लाख इक्कीस हज़ार इसका प्राइस है और भले ही ये बाइक काफ़ी समय से चल रही है लेकिन इसका क्रेज़ अभी तक लोगों के मन में ज़िंदा है। तो पल्सर 220F आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकती है। बाकी आप कमेंट सेक्शन पर बताओ कि आप इस बाइक को लेना पसंद करोगे कि नहीं। फोर्थ नंबर पर है हीरो की एक्सट्रीम 160R। दोस्तों ये अपने प्राइस सेगमेंट में सारे फीचर्स को जस्टिफाई करती है और इस बार हीरो ने काफ़ी अच्छा डिज़ाइन मार्केट में उतारा है और ये बाइक देखने में भी मस्कुलर और स्पोर्टी लगती है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है जो कि एकदम यूनिक डिज़ाइन में है और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे जो कि 160 सीसी सेगमेंट के लिए वर्थ फॉर मनी है और इसमें आपको प्री इंस्टॉल्ड हजार्ड लाइट भी मिल जाती है। बात करें इंजन की तो 163 सीसी का single cylinder air cooled BS इंजन इसमें आपको मिलता है, जिसका मैक्स पावर है 15.3 पीएस और मैक्स टॉर्क है 14 न्यूटन मीटर का। दोस्तों, आपकी सेफ्टी के लिए इसमें सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा और इसमें आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे, एक सिंगल डिस्क और दूसरा डुअल डिस्क। बाकी यूनिबॉडी सिंगल सीट इसमें आपको मिलती है, जो कि अच्छी कंफर्टेबल और स्पेसफुल है। सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा और इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी इसमें आपको फुली डिजिटल मिलता है। बात करें प्राइस की तो एक लाख दो हज़ार एक्स शोरूम इसका प्राइस है और ऑन रोड ये तकरीबन एक लाख बीस हज़ार की पड़ेगी, जो कि सही प्राइस है। और स्कूल और college students के लिए ये बाइक परफेक्ट रहेगी और एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए ये बाइक वैल्यू फॉर मनी रहने वाली है। पाँचवें नंबर की बाइक है यामाहा एम टी फिफ्टीन। अब दोस्तों ये बाइक थोड़ी सी महंगी है, लेकिन लुक्स इस बाइक में आपको काफ़ी तगड़ा मिल जाता है। मतलब 150 सीसी सेगमेंट में इससे शार्प और मस्कुलर लुक आपको किसी भी नेकेड बाइक में देखने को नहीं मिलेगा। सामने आपको ट्रांसफार्मर फेस मिलता है, कॉर्नर्स पर एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं और सेंटर में प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेगा और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी। दोस्तों इसमें भी आपको वेरिएबल वेल्व एक्चुएशन टेक्नोलॉजी और स्लीपर क्लच मिल जाएगा, लेकिन एबीएस इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा। बाकी यूनिबॉडी सिंगल सीट इसमें आपको मिलती है, जो कि थोड़ी सी छोटी है लेकिन कंफर्टेबल है। बात करें इंजन की तो 155 सीसी का single cylinder liquid cooled BS6 engine मिलता है, जिसका मैक्स पावर है 18.5 bhp और मैक्स टॉर्क है 13.9 न्यूटन मीटर का। टायर्स और सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और 100 सेक्शन 80 का टायर मिलता है। वहीं पीछे मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है और 140 सेक्शन 70 का टायर मिलेगा। और दोस्तों इसके पीछे का टायर थोड़ा बाहर निकलता है, जिसके कारण ये बाइक काफ़ी कूल लगती है। इसकी जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है एक लाख चालीस हज़ार, जो कि थोड़ी कॉस्टली है, लेकिन यामाहा की बाइक है इसलिए आपको इंजन रिफाइनमेंट में कोई भी डाउट नहीं होगा। बाकी अगर आप एक स्पोर्टी बाइक लेना चाहते हो तो यामाहा एम टी फिफ्टीन आपके लिए बेस्ट रहेगी। अब काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई आपने एन एस टू हंड्रेड या फिर के टी एम की किसी भी बाइक के बारे में नहीं बताया। तो दोस्तों ये बाइक मैंने उन लोगों के लिए सिलेक्ट की है जिनका बजट कम है और एक लॉन्ग टर्म बाइक लेना चाहते हैं। बाकी जिन बाइक्स को मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किया है उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर ज़रूर करूंगा। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। और दोस्तों आपको मेरी आवाज़ थोड़ी चेंज चेंज लग रही होगी क्योंकि मेरा गला बैठ गया है, इसलिए मैं अच्छे से बोल नहीं पा रहा, इसलिए मैंने फिर भी आपके लिए ये वीडियो लेकर आया है। और यहाँ आपको मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा, तो जाओ मुझे वहाँ जाके फॉलो करो, मैं वहाँ अच्छे अच्छे पिक्स डालता रहता हूँ और आप मुझे वहाँ पर डीएम कर सकते हो अगर आपका कुछ डाउट है तो। तो अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.